मूंग दाल का हलवा किसे पसंद नहीं है? तो आज मैं बनाने वाली हूँ मूंग दाल का हलवा, जो कि बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाएगा। तो हलवा बनाने के लिए मैंने लिए है पीली वाली मूंग दाल, और जिस कटोरी से मैंने दाल ली है उससे थोड़ी सी फालतू लिए चीनी और ये घी। सबसे पहले दाल को एक किचन टॉवल पर डालकर रगड़ रगड़ कर ढंग से साफ़ कर लेंगे, ताकि उसमें जो भी कुछ वाइट सा लगा रहता है वो साफ़ हो जाए। तो सबसे पहले दाल को एक मिक्सर जार में डालकर पीस लेना है और दाल को हमें बिल्कुल बारीक नहीं करना है, थोड़ा दरदरा सा ही रखना है। एक कढ़ाई गरम कर लेंगे और फिर उसमें डालेंगे घी, और घी हमें इतना रखना है कि दाल हमारी उसमें पूरी तरह से भीग जाए। और दाल को भूनते समय हम फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। दानेदार हलवा बनाने के लिए हम डालेंगे इसमें दो तीन चम्मच सूजी, डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तीन चार मिनट भूनते हुए दाल हमारी कुछ इस तरीके से फूली फूली दिखाई देने लगेगी और हम इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे और दाल हमारी भूनकर एकदम से तैयार हो गई है। दाल को भूनने में हमें मुश्किल से दस मिनट लगे हैं और अब हम दाल में डालेंगे दूध। जिस कटोरी से हमने दाल ली थी वो हम चार कटोरी भर कर दूध डालेंगे। इस समय हम फ्लेम को लो रखेंगे और लगातार चलाते हुए हलवे को गाढ़ा कर लेंगे। हमारा हलवा गाढ़ा हो गया तो अब हम इसमें चीनी मिलाएंगे। चीनी डालकर चीनी को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हलवे में एक दो चम्मच घी और मिला देंगे और लगातार चलाते हुए पकाते रहेंगे जब तक हमारा हलवा कढ़ाई से अलग ना हो जाए। तो लीजिए, हमारा हलवा बनकर तैयार है। हलवे ने कढ़ाई को छोड़ दिया है। हमें कुछ इसी तरीके का हलवा चाहिए। तो अब हम हलवे में दो तीन इलायची का पाउडर और थोड़े से काजू और बादाम मिला लेंगे। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। गर्मा गर्म हलवा खाने के लिए तैयार है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करें। Thank you.